Arham Academy में आपका स्वागत है। आज मैं प्राथमिक शिक्षा के निदेशक dr Ranjeet Kumar Singh का एक लेटर शेयर करना चाह रहा हूँ। ये लेटर दीक्षा प्लेटफॉर्म पर e-SCORT यानी e short courses on resourceful teaching कार्यक्रम के लॉन्च करने के संबंध में है। जैसा कि हम सब जानते हैं, कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण पठन पाठन बाधित है और बच्चों को लर्निंग नहीं मिल पा रहा है जो जिसके वो हकदार हैं। इसके लिए शिक्षा विभाग बिहार सरकार और एस सी ई आर टी यानी State Council of Educational Research and Training Bihar के संयुक्त प्रयास से mission kaivalya के तहत दीक्षा प्लेटफॉर्म पर दो शिक्षक प्रशिक्षण e-course e-SCORT कार्यक्रम के अंतर्गत लॉन्च किए जा रहे हैं। ये कार्यक्रम 7 जून 2021 को अपराह्न एक बजे से दो बजे के बीच में लॉन्च किया जाएगा और YouTube पर online launching doctor Ranjit Kumar Singh जो निदेशक हैं प्राथमिक शिक्षा के और श्री गिरिवल दयाल सिंह जो निदेशक हैं माध्यमिक शिक्षा के, दोनों लोग संयुक्त रूप से करेंगे। इसके लिए लिंक भी दिया गया है। लिंक में YouTube dot B E, YouTube direct नहीं लिखना है, Y O U T U उसके बाद डॉट लगाना है, फिर B slash L O space small T capital W small R small Q small X small B Y, Y भी स्मॉल है, इसके बाद कैपिटल ए लिखना है और लाइव सेशन में जुड़ जाना है। इसके लिए उन्होंने सभी हेडमास्टर, टीचर्स, विद्यालय शिक्षा समिति के सदस्य, टोला सेवक, तालीमी मरकज एवं विद्यालय से संबंधित जनप्रतिनिधियों को सूचित करने का निर्देश दिया है। और ये कार्यक्रम सिर्फ शिक्षकों के लिए ही नहीं है, बल्कि जितने अधिकारी हैं, चाहे वो डी ओ हों, डी पी ओ हों या ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर हों या सी सी आर सी सी हों, बी आर सी सी हों, सभी लोगों को इस प्लेटफॉर्म से जुड़ना है और जो ट्रेनिंग दी जाएगी उसमें पूरी निष्ठा के संग सहभागिता सुनिश्चित करनी है। पिछला जो लाइव सेशन हुआ था जिसमें dr Ranjeet Kumar Singh ने बताया था कि यह सबके लिए अनिवार्य है, कोई ऑप्शनल नहीं है कि चाहे तो जुड़ें और चाहे तो न जुड़ें, मैंडेटरी है, इसमें जुड़ना ही है और इसका अधिकतम लाभ बच्चों को मिले इसके लिए प्रयास करना है। दीक्षा जो है एक लर्निंग प्लेटफॉर्म भी है और ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म भी है। यहाँ टीचर्स ट्रेनिंग भी ले सकते हैं और सीख भी सकते हैं और उस सीखे हुए का बच्चों को बेहतर शिक्षा देने में प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ सिर्फ कंज्यूमर नहीं बनना है, यानी जो स्टडी मटेरियल है उसको ही सिर्फ सीखना नहीं है, क्रिएटर भी बनना है और अपने तरफ से इनोवेटिव आइडियाज़ लेकर के इस पे वीडियो अपलोड किया जा सकता है और उसके माध्यम से एक लर्निंग सर्किल क्रिएट किया जा सकता है। ये कार्यक्रम कंटिन्यू चलेगा और इसमें मंथली YouTube लाइव सेशन भी होगा जिसमें देश विदेश के विशेषज्ञ जुड़ेंगे। उसके लिए गूगल फॉर्म जारी किया जाएगा और गूगल फॉर्म भर के सभी लोग भेजेंगे कि हम किस टॉपिक पे किस एक्सपर्ट को सुनना चाहते हैं, उसके हिसाब से कार्यक्रम आगे का चलता रहेगा। ये बहुत सुखद है कि हमारे बिहार प्रांत में ऐसे समर्पित शिक्षा पदाधिकारी हैं जो लोग अपने पहल से बेहतर शिक्षा देने के लिए भरपूर प्रयास कर रहे हैं। इनके प्रयासों की न केवल सराहना करने की ज़रूरत है, बल्कि उसमें सहभागिता बढ़ा करके अपने हिस्से का श्रेष्ठ भी देने की आवश्यकता है। मैं आशा करता हूं कि हम सब लोग इस लाइव सेशन से जुड़ेंगे और जो सीखने के सिद्धांत नाम से कार्यक्रम लंच होने जा रहा है उसका अधिकतम लाभ उठाएंगे। इसी आशा और विश्वास के संग बहुत बहुत धन्यवाद।